है कि अधिक है आज चैप्टर को फिनिश करता है तो आज है नाइंध क्लास के साइंस के बात कर रहे हैं इसका हमना फ़ेश पाट कम्प्लीट कर लिया था जिसमें साजी थी ठीक है तौरी आफ दे एटम है अधिक है जो पार्ट आपने कम्प्लीट कर लिया था और जो सबसे ज्यादा क्यों है मैं बताता है पहले इस तो आज हम पढ़ेंगे न्यूटन के बारे में इस जीज़ा नहीं होता है कि जिते भी इलक्ट्रों होते हैं वह परमाणूं के जो होता है मारा उसके चारों तरफ की जो कख्षा हैं ठीक है उसके डिस्ट्रीट किया जाता है उसमें कैसे उनको रखा जाता है मैनेजमेंट के सोता है उसके बारे में नेक्शा वैलन सी चीज़े जो में लाश्ट फर्ट चेप्टर में पढ़ चुके हैं ठीक है फिर भी इसको ज्यादा एक्स्प्लेंट पढ़ने वाली चीज़ें तो इसमां कुछ है नहीं अब सबसे जाए इंपोर्टन चीज आज़ इसके बारे में बहुत सारी चीज़े थो में थोरी एक्स्प्लेंट कर देता हूं नाइंटीन नेक्विक नेक्या होता है एक और सब अटमिक यानिकि आव पर माणूं एक और सब अटमिक पार्टिकल निकाला देखो इससे पहले हमने दो पढ़ चुके थे दो फालगे तरह उसका नाम होता है और होता यहको इसके बार एक पर पार्टिकल है कि अंदर क्या होता है इसका मास्क होता है इसका क्या होता है इसको कोई चार्ज नहीं होता है इसका क्या होता है इसको कोई चार्ज नहीं होता है इसका क्या होता है इसको कोई चार्ज नहीं होता है देखो प्रोटोन पर पोजिटिव चार्ज होता था लेक्ट्रोन पर नेगटिव चार्ज होता था प्रोटॉन था जिसके पोजिटिव चार्ज वाता था यह बात थीस के लिए और इलक्ट्रोन के लिए था कि इसका मास नहीं होता है अब तीसरा वालगा निकाला उसमें यह किरा रहे हैं इसका मास होता है और मास कितना होता है परोड़्न की फिए इतना यह इंगी स्का मास प्रोटॉन के इसका मास मास होता है न्यूट्रों न्यूट्रों इसका मास होता है इसको न्यूप्रिजेंट किया जाता है और यह यह भी इसके नुकलियस में जो बी एक्टम होता है उसके नाभिक में प्रिजेंट होता है इसमें और हमारे हैं ऑपोध होता है कि हाइडोजन को छोड़कि सब्सक्राइब नहीं होता है नहीं होता है तो इसके प्रमानों का दिवमा नाभी में उपष्थी प्रोट्रों न्यूट्रों के योग के बराबर होता है यानि कहने का महलब यह कि अगर किसी भी एटम का मास की बात करता हूं सबसक्राइब कि इसके मैं मास की बात करहां इसको मास किसके इक ऐगाalon प्रोटॉन प्लस निट्रॉन की बराबर माना जाएगा यह चीज हमेशे यह तकना फोटन और निटोन की इनकी टोटल की माना जाएगा इन दोनों का सम कर दोंगे उसके इक्स्प्लैन कर दोंगा है निटोन प्लस प्रोटुन दोनों की क्या होता है संकी होता है अब बात करते हैं इन डिपेंट ऑर बिट्स बता थे तो मैं तुम्हें आर्बिट्स के बारे मुद्ध क्या बता था कि यह कोई भी सपोस्ट करना एटम है यह सपोस्ट करना इसके सेंटर नुकले से इसकी तरफ यह साइगें थाड़ फॉर्ट लास बढ़ती जाएं विंगी इन अपे लिए लग्ट्रों किसे मैं डिस्टीबिट करूं तो इसके लिए एक फॉर्मूला दे रहेखा है वह फॉमला दे रहे तू एन की फॉर這邊 है यह n है और स्क्वैर अब यह पर एन क्या रिपर्रेजंट करा रहा है और नंबर और नूमर क्य लेकिन वह सरे लोग इसको पहले वाले क्लास को वन देता है तो यानि कि पहले वाले और बीट में सब्सक्राइब करने है अगले वाले क्लास का नंबर एंकी तो चीज कि क्या होता देख वर तो इसको डिशसों डिखाए तो देख लेघाना इसको अंटिकरवर्श करेता है नंबर ओफ और बीट है यहां लिख देता हूं नंबर ओव और वीट यानि कि कौन सी क्लास का पहली लिखाऊ पहली क्लास में पाहले जैसे निकला इसके पास जो वाली और फिर सुछ नंबर दिया जाए जाता है तो पहली ग्लास में कितना इटर इलक्ट्रों आने वाले तो यहाँ लिखा वाले संवाले में तो नमबर दे रहें का तो प्रेजिन इनुटिप्व दैपने निए अगली और खिरेंग के एट वाली के इंदर तब तो इस्था निए क्या होता है कि यहां करेंगे तो कि पावर क्यों तो इंटू अब टू इंटू इंटू इतने होता है लेगो लूम इट नेक्स वागे अघर किए लुदू असे बॉल एंटू इंटू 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 पूर इट किट्चों वह मुथ續 इम एंटू पायदो कि ऑी जागता है ठीक है इतना पता चेए मोस वह सब्सक्ता ने तरोक्राइट हो समझ में चीज यानि कि पहले और बिट में सब तूल रप्टों फील्ड करने सेकिंड में एट अगली में कितने करने सेक्टें और सके ले थाटीटू यह करना है ठीक है कोई हार्ड चीज नहीं है इसमें कुछ भी इसी चीज नहीं है यह जो आपको थोड़ा साथ लगे ठीक ह कुछ है क्या कि अग्जांपल देंके समझा देता हम होती क्या है एक वर्च की सब्सक्राइब कर रहा है याजित आपको बोड्य कि कम्प्रेट की मिल जाए है ठीक है इसमें कि मैं बात करता हूं हमारे इसकी 11 नमश्यसका एटोमिक नमबर कितना रहा है यानिकी परमानु सं है सोडियम की है बात करते हैं सोडियम के लिए वह बोल देखिया आपको इसको इलक्ट्रोन को जमाएक बता ना तो कैसे जमाओगे देखनु इस्ट्रिविट क्या से करोगे सेंट्र में आगा आए यानिकी सिंबल है सोडियम कहां पहली क्लास में अटीक घ्राइब फिर प्या अब एक बच गया उसको अगले वाले क्लास में बठा दिया जाता है इसके लिए सिर्फ एक कंडिशन ही होती है कि अब बात करते हैं वैलेंसी के लिए पहले भी तरीका बताया था कि वैलेंसी कैसे निकाली जाती है इसके साथ ही वैलेंसी के लिए एक और चीज़े रिखी तुम्हें कि इसके अबावा एक को एक में टेक में इसने एक कुछ कंडिशन दे रिखी है मैं आपको रीड करके बता देता हूं कि इसने यह बुला कि चलो ही लेवल का तो मैंने बता दिया हूं इसने यह का सेकेंड पूंट की आउटर सेल के अंदर लग्टरों मैक्सिमम कितने हो सकत हुआ है कि यह भी हमने पढ़े लिया था हूं और यह भी मन बता दें जब तक अंदर की फुल फिल नहीं होते तक के बार नहीं हो सकते कुछ अलग दिया है नहीं तो आप वेलेंसी पर टोपिक पर ठीक है अब स्वेयोजक्ता क्या होती है वापस बता देता हूं अगर कि और यह निकाल ले का तरीका मैंने पहले बताया था अब को एकनी नमबर पता होना जाए कि इसका अपसे पहला है था है इलियं लिए बेरिलीयम और और ना जट्रवन आपन लिए और लॉल नियॉन सोडियम मेंगनेसियम एलिमिनियम यह सबका अपने नमबर है कि 1 2 3 4 5 6 7 आपको सी स्रीज में लेर्ण करना है उसके पास इतना अत्रों करते है और उसके बेसबिखाए जाती है और थोड़ा सब आपस प्रेटरों होता है तो मैंने बताया तो प्रेजेंट होता है है छी से लिख देता हूं फिर तो मैं दिकत गया है वह सकती है इसके इक वाली क्लास को फुलफिल करने के लिए यह जिरूद पड़ रही है लिए इसको फुल करने के लिए नीड है तो इसकी वेलेंस ही कितनी हो जाती है प्लस माइनस वन व्यादी अगली वाली होते है यह लिए वेलेंग के पास अल्रेडी थो जैसे प्रेसंट कम्प्लीट हो जाती क्लास तो इसके कुछ भी निया रखना जैसे class fulfilled हो गई है इसकी total इतने हो जाज़ें जीरो यानि कि जैसे class full हो जाते complete हो दो जीरेक्ट लिखता हूं और ये क्या होता है helium के होता है किसी से भी रेक्ट नहीं करता है ये निट्रल होता है एक ठीक से किसी से reactions नहीं करेगा ठीक है आगे समझे है helium के पास 3 आ गए है तो 3 के पास क्या होता है दो तो अंदर वाली class में भर दिया मैंने और एक जो बच गया हो अगली वाली class में चला गया अब मुझे अंदर वाली class मुझे मसलब हो था बाहर वाली class में कितना present है एक और requirement कितने मुझे 7 की class को बढ़ने के लिए सकती है तो तो मैंने का था कि हमारी जो वैलन स्य वह चार से जादा नहीं हो सकती है चार से कम यह चार प्रिजेंट हो रहे है इस वाली class को फुल्टिल करने के लिए 6 की requirement है यह प्लस बात करता हैं तो कितने हैं जो बार विड़ गया यानि इसके पास प्रेजंट कितने हैं प्लस फुल्पील कर देगा वह और दोरों के टोटल मैं थे आखिए वह नीच चाहिए प्लस-फॉर देखो इसके बाद है नाइटोजन का नमबर आता है किस देपर यानिक इसके बाद साथ है दो न्यादर और पांच बार पांच जैसे बाहर है तो प्रेजेंट हो गये फाइप और रिक्वर्मेंट कितने हो फिर पर बस त्री की आप वैलेंशी चाल से जादे नहीं हो सकती दे इनके जितने भी दे रिखें वो आपको 20 तक 18 तक दे रिखें इनके शिंबल दे दिया इनका अटमिक नमबर दे दिया न्यूट्रोन प्रोट्रोन यह क्या है अगले वाले में समझ वहां कि अगला वले टॉपिक आगा एक किया इनकी चैए इनकी ओर बिद्ध में देखो वैं अगर यहां पर वैलेंशी वान आगे फिर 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 यहां लिखा है कंप्लीट्ल वैसे आपको समझ नहीं कि नहीं है यह कर सकतो अब इसके बाद सबसे इंपोर्टेंट टोपिक आता है वह आता है वाला अटमिक नमबर और अटमिक मास्क दोनों चीजे क्या होती है जान सो समझ लेना एक लिए पाट करता हूं पहला अटमिक नमबर की आटमिक नमबर की नमबर क्या वहता है अब है कि दो को अब होता है जितने भी होते हैं अ प्लस पॉजिटीव होता है दूसरा को न्यूट्रण न्यूट्रों न्युट्रों घृत्रोंग ने के बात करें लेकिन जो प्रोट्व लक्रोण न्यूट्रों टीनों चीज़ दे रिख हुए तो यहां पर क्या हं कि अटमिक है जितने एंटम के नदर प्रोटों प्रजेंट होते हैं वो उसके अपर सुन लेना अगर किसी भी एटम के अंदर प्रोटोन की जितने संच्चा होती है यानिक नंबर ऑफ प्रोटोन से क्या होता है अपर होते हैं अपर है यह लिखा था लिखा है hydrogen के लिए इसके अंदर ही इसके अंदर ही नंबर लिखा हुआ है इसके अंदर प्रोटोन की संच्चा भी कितने होते हैं अगरे आपके कार्बन लिख देता हूं का अपर कितना होता है आप सबस्क्राइब लिखा है तो सिक्स का मदल भी हो गया इसका अटमिक नंबर जिसको जेड से रिप्रजेंट किया जाता है इससे रिप्रजेंट किया जाता है आए वास समझें और कुछ भी नहीं है इसमें आगया दो द्रमान संख्या अब द्रमान संख्या क्या होती है ज्यान से समझ लेना तो यह तो समझ वागा यानि कि हमार जो प्रोटोन की जितनी सिंग जितना अटमिक नंबर यानि उसका मलाव प्रोटोन के संख्या बिलते नहीं है अब आपको ज्यादा है नील लंदी अगर आपके पीच्छे नियु मास जिसको बुला दता है प्रमानु द्रयमान क्या होता है वापस वही चीज सेल रहें कोई भी एटम है यानि कि कोई भी प्रमानु है उसके क्या होता है सेंटर में नुकलेस नाभिक केंद वही प्रोटोन उत्ता है वही न्यूट्रोन उत्ता है वही यहमादे लक्ट्रोन उत्ता है प्रमानु द्रयमान उत्ता है तो प्रमानु द्रयमान क्या होता है मैने पहले वी काता इन दोनु का सम्म इन दोनु का एडेशिन यहमारे क्या एपाऊनों का इतने परमानू इतने परमानून को होता है परमानू द्रव्यमान को रिप्रजेंट करता है यानि की सुन लेना आप कहने का मुलब यह इंग्जांपल देखे बताता हूं देखना आप सपूस करना सपूस करना कार्बन एटम है लिखाओ यानि की कार्बन एक नमबर गया समझ करना नमबर मुझे पता है उड़ी कितना होता है सिक्स होता है ठीक है लेक्टोन का लेना देने अगर निकान ले तो मुझे पता है कि इसका कितना होता है सबको भी पता है कि इतना होता है यानि कि प्रोटोन अगर सिक्से और अपको पता है वो क्या होता है यह नहीं पता प्रोटोन मुझे पता है तो कितना जाएगा जाएगे अज हमारी कितना जाता है है हमारे कितना दतना होता है कोई भी हाड़नी चीज कर अब अग्षे एलुमिनें की बात करता हूं टीक है अलम्यूमिनें की बात करता हूं अलमेन का हटा देता हूं पर देखना है यह धर जान से लिख से एलुमिनेंग का एक्टोमिक इत्व को पता है कितना आता है कि इत्व मास सब्सक्राइब यानि की यदि वाध कर सकता हूं यानि कि एटोमिक मास बराबर होता है मेरा प्लस न्यूट्रों मुझे पता 27 दे रहा है तो प्रोटों की नंबर निकालने तो मुझे पता अब नहीं पता कितने हैं निकाल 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 सकते इस बाइब सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट चीज आने वाली है जिसको बोला चाहता है आइसे अच्छाएं समिस्थानिक बारी पहले बात करते हैं इसको बोला जाता है कि पहली चीज के समझ किया समिस्थानिक निकाल होता है कहने के मिलब है कि इस आइसो टॉप्स होते हैं जिनके एक नमबर तो सेम होते हैं लेकर एक बाता है एक्जामपल से समझाता हूं बात करता हूं यहां पर है डोजन की है यह पता है अपर कितना होता है लिख देता हूं अब लिखाता है यहां बता देता हूं अगर कोई एलेमेंट है तो नीचे लिखा जाता है एक नमबर और लिखा जाता है अब यह द्याल समझें तो हाइडोजन का देखो मास्ट चीन हाइडोजन की आईसोटोप होता है इस तक होता है लेकिन सबका क्या होता है एक मास्स सबका अलग अलग हो जाता है ठीक है वह कैसे होता है लेकिन अलग लगा यानि कि इसके तीन आइसोटॉप्स होता है जो नाम होता है प्रोटियम इसको बोला जाता है प्रोटियम जिसका आगे दो लिखाव आए उसको बोला जाता है प्रोटोन की संख्या एक है इसमें प्रोटोन एक है इसमें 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 तो होता ही नहीं है पहले बता है है यानि कि पहले अंदर होता ही अब देखो वन वन गई यह चीज होती है यह इसके तीन कि इसके लिए एक और अब बात करता हूं क्लोरिन के दो आइसो टॉप्स होता है एक का आइसो टॉप्स यानि कि इसमें प्रोटोन तो हो रहे हैं 17 और कितने हो रहा है रहा है और वो एटीन में प्रोटोन की सहीं का थो उलिए 17 है जो टिस है और नीट्रोन हो रहे 20 आप एसा क्या चल रहा है इसमें देखो प्रोटोन तो समान नहीं यानि इनके आज अच आज नमबर तो सहीं आ लेकिन इतना तो पता चल गए कि आइसोटोप सब्सक्राइब लेकिन अब बात करता है कि इनका अगर मुझे एक्जाम में यूज करना अब बात करते हैं यह जो दे रखा था मैंने कार्बन सेवन्टीन थाटीफाइब लाएगा सब्सक्राइब लिए लिखा हुआ है प्राकरते में क्लोरीन के दो समिस्षा निक्रूमें पाया जाता जिनका द्रवान 35 और 37 होज़ा जो दिखोंगा तो इनका निकालते हैं तो निकालते हैं अब सब्सक्राइब लिखाने इसते कैसे कैसे निकालता है यह इसका इसको अगरें लेता हूं तो यह यह तो आधों प्लस इसका भी कर देता हूं 37 इसको लिखूंगा मैं 1 upon 4 जो 3 यह आ रहाता 30 के रिश्यों में तो 35 इंटू 3 upon 4 कर दिया मैंने इन दोनों का टोटल सब्सक्राइब करते हैं मुल्टिप्लाइब करो कितना हो जाएगा 142 by 4 इसे डिवाइड किया तो 35.5 यानि कि हम जो एक मास लेंगे अगर कीसी वी इक्वेशन को सुल करने अपता है इसके लिए जाता है इसके आइसे निकाला जाता है और एक्जाम के इंदर हैं तीनों के तीनों के नाम यादर प्रूर्प्स के नाम रखना हो सकता है अगली बात आ लिए हमारी ऐसे टॉप्स के बाद आते हैं इसमों फुछ भी नहीं है आपके इस टॉप्स आने के ज्यादा सब्सक्राइब में आई सब्सक्राइब कि लेंट में खेंने का मलब होता है संबारी क्या आई सो बहुत है जिनका इटमिक नमबर तो डिफेंट डिफेंट होता है लेकिन एक्जामपल देरका है आपके दिर रिखा जैसे केल्सियम और पर आर्गन केल्सियम है कार्मल समझ लेना केल्सियम इन दोनों का देखो लेकिन इनका मास सेम आ यहांने इन दोनों की परमानु संभारिक होती है जिनकी परमानु संक्या तो अलग लग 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 लेकिन परमानु बोला जाता है अब समिस्तानी के कुछ यह एप्लिकेशन थी वह यह थी कि जो यूरेनियम का एक होता है इसको निकले रिक्टर में एज़व यूज किया जाता है प्रमानु बट्टी में इन दन के रूप में यूज किया जाता है और बात है लेटर के बात करता हूं के बात करता हूं तो इसको कंप्लेट करना अब हमारा नेक्स चेप्टर है वह फंडामेंटल इनुट अफ लाइफ यानि कि बायर लोजिकल में बायर वाले चीज़ में आ गई है तो क्याविश्ट्रिक दो चप्टर से अच्छे से पढ़ लेना कोई प्याहाट चीज नहीं आ रही है ठीक है भंपाई तोब में रहे है तो कि लोजिकल में अच्छे से अच्छे से बायर चाजिवश्टर से पढ़ है अच्छे से शीज़ खागता है तो कि बायर चार फ्क्छे से अच्तरिक वहमनें झाभ जगी है।